नमस्कार, C S C lectures by Suraj में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर के बारे में कि कौन होता है डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर और इसके क्या-क्या फंक्शंस होते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर कौन होता है? ये एक ऐसा यूज़र है जिसके पास पूरे डेटाबेस का कंट्रोल रहता है। ठीक है, पूरे डेटाबेस का इसके पास कंट्रोल रहता है। डी जो आपका डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर है यही डेटाबेस को डिज़ाइन करता है। ठीक है, ये भी यही अलग-अलग यूज़र बनाता है और उन यूज़र्स को उनके रोल के अकॉर्डिंग एक्सेस प्रोवाइड करता है। जैसे अगर स्टूडेंट है, ठीक है, उसने एक स्टूडेंट यूज़र क्रिएट किया है तो स्टूडेंट को क्या-क्या एक्सेस प्रोवाइड होंगे। जैसे स्टूडेंट को प्रोवाइड होंगे उसके आ, कि वो अपने नेम देख सकता है, मार्क्स देख सकता है, ठीक है, रोल नंबर देख सकता है और जो अपनी बेसिक डिटेल है वो फैच कर सकता है। जैसे अकाउंट का एक यूज़र बनाया उसने, अकाउंट वाले को क्या प्रोवाइड होंगे कि इसकी, इस स्टूडेंट की क्या इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, इसकी फ़ीस आई है या नहीं आई है। तो अलग-अलग रू-, अलग-अलग यूज़र बनाता है, ठीक है, डेटाबेस जो एडमिनिस्ट्रेटर होता है और उन यूज़र्स को रोल के अकॉर्डिंग एक्सेस प्रोवाइड करता है और भी बहुत कुछ करता है, वो सब हम फंक्शंस में देखेंगे। ये बस मैं एक ओवरव्यू बता रहा हूँ। तो आइए देखते हैं functions of database administrator. तो सबसे पहला फंक्शन है, फंक्शन, ठीक है, सबसे पहला फंक्शन है डिफाइनिंग कंसेप्चुअल स्कीमा। मैं लिख लेता हूँ। कंसेप्चुअल स्कीमा क्या होता है? <clears throat> मतलब जो लॉजिकल डिज़ाइन है ना, वो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर वो डिसाइड करता है कि कैसे दो टेबल्स जो है, दो टेबल्स आपस में रिलेटेड होगी, ठीक है, कौन सी प्राइमरी की होगी, कौन सी फॉरेन की होगी, ओके। तो ये सब जो भी, जो भी लॉजिकल स्ट्रक्चर होता है ना, कैसे बनेगा डेटाबेस, वो कौन डिसाइड करता है? आपका डीबीए डिसाइड करता है, ठीक है। तो पहला फंक्शन तो ये हो गया डिफाइनिंग कंसेप्चुअल स्कीमा, ठीक है। दूसरा फंक्शन क्या है? Physical database design. Physical database मतलब क्या है, अगर आपने एक डेटाबेस क्रिएट कर लिया है, मान लीजिए आपने एक डेटाबेस ये आपने एक डेटाबेस क्रिएट कर लिया है, ओके, तो वो डेटा, तो जो ये डेटाबेस है, ठीक है, वो फिजिकल स्टोरेज, जैसे आपकी डिस्क है, हार्ड डिस्क है, ठीक है, ये हार्ड डिस्क है आपकी, तो ये डेटाबेस आपके फिजिकल स्टोरेज में कैसे स्टोर होगी, ये भी डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, एडमिनिस्ट्रेटर आपका ये डिसाइड करता है, ठीक है। अगर आपने कोई डेटाबेस क्रिएट किया हुआ है तो वो डेटाबेस फिजिकल स्टोरेज जो डिस्क है, ठीक है, उसमें कैसे स्टोर होगा, ठीक है, किस फॉर्म में स्टोर होगा, कैसे स्टोर होगा, तो वो सब कौन करता है, डिसाइड आपका डीबीए करता है, ठीक है। अब आपका थर्ड फंक्शन क्या है आपका डीबीए का, security and integrity check.
Security and integrity check. इसका मतलब क्या है, ये क्या डीबीए क्या प्रोवाइड करता है, ऑथराइजेशन और ऑथेंटिकेशन। मैं लिख देता हूँ ऑथराइजेशन और ऑथेंटिकेशन। मतलब डीबीए बताता है कि ये प्रोवाइड करता है कि कौन सा यूज़र ऑथेंटिकेट है, कौन सा यूज़र ऑथराइज है इसको एक्सेस करने के लिए, ठीक है। जैसे मैंने आपको ऊपर एग्जांपल दिया था कि कोई स्टूडेंट है, स्टूडेंट क्या क्या एक्सेस कर सकता है, स्टूडेंट को क्या पास क्या क्या वो होगी कि वो अपने नाम देख सकता है, रोल नंबर देख सकता है, मार्क्स देख सकता है, ठीक है, ये सब देख सकता है जो उससे बेसिक डिटेल प्रोवाइड होगी, उसकी बेसिक डिटेल होगी। जैसे अकाउंट का एक <clears throat> यूज़र है, उसको क्या क्या एक्सेस मिला हुआ है, स्टूडेंट के फीस देख सकता है, ठीक है, मार्क्स मार्क्स नहीं देख सकता, फीस देख सकता है और बाकी बेसिक डिटेल देख सकता है, father name, mother name, DOB, ये सब देख सकता है। तो डीबीए डिसाइड करता है किस यूज़र को ऑथराइज क्या क्या ऑथराइजेशन देनी है, ठीक है, और कौन कौन से यूज़र ऑथेंटिकेट हैं, ये सब डीबीए डिसाइड करता है ताकि कोई थर्ड पर्सन आपके डेटाबेस को एक्सेस ना कर पाए, ठीक है। तो तीन पॉइंट आपको समझ आ गए। अब नेक्स्ट है आपका backup and recovery strategies. Backup and recovery, backup and recovery strategies मतलब डेटा के जो आपका डेटा है उसका बैकअप कब होगा, कितने टाइम के बाद होगा और कहाँ होगा, वो सब कौन डिसाइड करता है, ये सब डीबीए डिसाइड करता है, ठीक है, कि कब कहाँ आपका डेटा बैकअप होगा, कितने टाइम के बाद होगा, ठीक है, और कब होगा, ठीक है। एंड इन केस अगर आपका जो आपका डेटाबेस है वो ख़राब हो गया है तो उसकी रिकवरी कैसे करेंगे हम, वो भी जो आपका कौन डिसाइड करता है, डीबीए ही डिसाइड करता है। ओके, आपको चार पॉइंट समझ आ गए। फिफ्थ कौन सा है, granting access to users. Granting access to यूज़र्स मतलब कि किस किस यूज़र्स को क्या एक्सेस देना है, ठीक है, ये डीबीए डिसाइड करता है। जैसे हमारे पास पांच यूज़र हैं, ठीक है, यू वन है, यू टू है, यू थ्री है, यू फोर है एंड यू फाइव है, पांच यूज़र हैं। तो जैसे मैंने, जैसे डीबीए ने यूज़र टू को बस सिलेक्ट करने का वो दे दिया, ठीक है, एक्सेस दे दिया, और यूज़र जो फोर है उसको डिलीट करने का एक्सेस दे दिया, और यूज़र फाइव है उसको सिलेक्ट करने का भी ऑप्शन दे दिया और डिलीट करने का भी एक्सेस दे दिया, ठीक है। तो किस यूज़र को क्या परमिशन देनी है वो भी एक डीबीए डिसाइड करता है, ठीक है। And the sixth point is new software new software installation, मतलब कि ये भी डीबीए की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो भी नया डीबीएमएस का सॉफ्टवेयर आया है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का सॉफ्टवेयर आया है, वो उसको इंस्टॉल करें, ठीक है, और उसको टेस्ट भी करें, ठीक है, जो आफ्टर जो नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होगा उसको टेस्ट भी करे, ठीक है, टाइम टू टाइम। तो वैसे तो बहुत सारे अभी पॉइंट बन सकते हैं अगर आप डीबीए की बात करें तो, लेकिन हम इतना ही पढ़ेंगे एग्ज़ाम में, क्योंकि आप इतना ही लिख के आएंगे तो छः सात पाँच छः पॉइंट लिख के आएंगे तो it's is enough I think. Okay, तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। होप आपको ये लेक्चर समझ आ गया होगा।